दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Tiger trakin में। एक बार मैं फिर से उपस्थित हूं एक न्यू और लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के साथ। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे किस तरह से हमें अपने चैनल का नाम रखना चाहिए। जब भी आप एक न्यू यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हो तो बहुत सारे क्वेश्चन आपके माइंड में आते हैं, जैसे कि यूट्यूब चैनल का नाम क्या रखना चाहिए। तो मैं आपको इस वीडियो में चार इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं। इन पॉइंटों को ध्यान में रखते हुए अगर आप YouTube channel का नाम क्रिएट करते हो तो डेफिनेटली आपका YouTube channel जल्दी ग्रो होगा और एक प्रोफेशनल YouTube channel नाम क्रिएट करने में भी आपको आसानी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि दोस्तों हम यहाँ पर यूट्यूब से जुड़ी हुई हर छोटी से छोटी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वह कौन-कौन सी बातें हैं जिनका हमको ध्यान रखते हुए अपने YouTube channel का नाम क्रिएट करना चाहिए। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको चार इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूं। अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हो या आपने रिसेंटली यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है या फिर इन फ्यूचर आप यूट्यूब चैनल क्रिएट करना चाहते हो तो सबसे इंपॉर्टेंट यूट्यूब चैनल का नाम होता है। सबसे पहले हम नाम क्रिएट करते हैं, उसके बाद ही बाकी की सेटिंग्स हम करते हैं। तो नाम रखते हुए आपको चार पॉइंटों का, चार बातों का ध्यान रखना जरूरी है। पहला इसमें पॉइंट आता है दोस्तों, जब भी आप YouTube channel का नाम रखो तो आपको यह ध्यान में रखना होगा आपका जो भी चैनल का नाम है उस नाम से कोई दूसरा YouTube channel नहीं होना चाहिए। एक एग्जाम्पल यहां पर देकर मैं आपको समझा देता हूं, जैसे कि टेक्निकल गुरुजी एक बहुत बड़ा क्रिएटर है। अगर आप भी अपने चैनल का नाम टेक्निकल गुरुजी रखोगे तो आपका चैनल कभी भी सर्च में टॉप पर नहीं आएगा, क्योंकि मैं आपको बताना चाहूंगा जब भी कोई टेक्निकल गुरुजी लिखकर सर्च करेगा तो जो टेक्निकल गुरुजी जो बड़ा क्रिएटर है उसका नाम टॉप पर आएगा, उसके बाद ही आपका नीचे आएगा। तो इसलिए आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है, जब भी आप YouTube चैनल का नाम रखो तो एक यूनिक नेम होना चाहिए, उस नेम से कोई भी यूट्यूब चैनल ना हो तो ये आपके चैनल के लिए बेस्ट रहता है। तो एक यूनिक नाम आपके चैनल का होना चाहिए, फर्स्ट पॉइंट ये आपको याद रखना है। सेकंड पॉइंट के बारे में अगर हम बात करते हैं दोस्तों, आपके चैनल का नाम ज्यादा लेंथी नहीं होना चाहिए, ज्यादा लंबा नहीं होना चाहिए। कोशिश कीजिए अगर दो वर्डों में आपके चैनल का नाम होता है तो वो बेस्ट रहता है। जैसे कि यहां पर मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूंगा, मनोज दे, मनोज और दे दो वर्डों में है। इसी तरह मेरे चैनल का नाम है Tiger trakin, टाइगर और ट्रैकिंग ये भी दो वर्डों में है। आप यहां पर कोशिश कीजिए आपके चैनल का नाम दो वर्डों में ही हो। इसके अलावा आपको यह भी ध्यान रखना है आपके चैनल का नाम सिंपल होना चाहिए, इजी होना चाहिए, जिसको इजीली प्रोनाउंसिएट किया जा सके।
इजीली पढ़ा जा सके, इजीली बोला जा सके। अगर किसी फ्रेंड को आप बताते हो मेरे चैनल का नाम ये है तो उसको इजीली वो याद हो जाए। आपके चैनल का नाम इस तरह का नहीं होना चाहिए जिसको पढ़ने में दिक्कत हो या काफी लंबा हो। जैसे कि दोस्तों मेरे चैनल का नाम है Tiger trakin. अगर मैं किसी को एक बार बताऊंगा Tiger trakin मेरे चैनल का नाम है तो इजीली उनको ये याद हो जाएगा। तो आपके चैनल का नाम सिंपल होना चाहिए, ज़्यादा लेंथी या फिर कुछ अलग सा नहीं होना चाहिए जिसको पढ़ने में या रीड करने में दिक्कत हो। थर्ड पॉइंट यहां पर क्लियर हो चुका है। अब हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट के बारे में। दोस्तों जब भी आप अपने YouTube चैनल का नाम क्रिएट करो तो सबसे पहले आपको यूआरएल चेक करना होता है। यूआरएल क्या होता है दोस्तों? आपके चैनल का जो लिंक होता है, जिस लिंक को आप अपने दोस्तों को शेयर करते हो और अपने चैनल को स्टार्टिंग में सब्सक्राइब करने के लिए बोलते हो, तो वो लिंक जैसे ही आपके चैनल पर 100 सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो आपको एक कस्टम यूआरएल मिलता है। तो आपको यह भी सर्च कर कर देखना है जो आपका चैनल का नाम है उस नाम से कोई दूसरा यूआरएल तो क्रिएट नहीं हो चुका है। अगर क्रिएट हो चुका है तो फिर आप अपने चैनल का नाम कोई दूसरा रखिए। तो यूआरएल भी आपको कंपलसरी सर्च कर कर देखना जरूरी है। तो दोस्तों ये चार इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। जब भी आप अपने YouTube चैनल का नाम रखो, इन चार पॉइंटों को आप जरूर माइंड में रखते हुए अपने चैनल का नाम रखिए। अगर इस तरह से आप अपने चैनल का नाम रखते हो तो आपका चैनल जल्दी ग्रो होगा, सर्च में जल्दी आएगा और एक प्रोफेशनल यूट्यूब चैनल नाम भी आप क्रिएट कर पाओगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, और आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।